मंच पे बैठे हुए हमारे बड़े भाई तिलनगाना के मुख्य मंत्री श्रीकेच चंद्रशेकर राओजी मंच पे बैठे हुए पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन सिंग मान साब उत्तर परदेश के बेहद लोक प्रियनेता और पूर्व मुख्य मंत्री श्री अखिलेश यादव जी CPI के जनरल सेक्रेटरी डी राजा साब मंच पे बैठे हुए अन्य सभी गन्मान्य लोग और यहाँ पे इतनी भारी संख्या में आए हुए मेरे सभी प्यारे बेहनों भाईयों माताओं बुजर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार सबको मेरा प्रणाम सबसे पहले राज साब को मैं बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ आज मुझे तेलंगा ना बुलाने के लिए उन्होंने आज दो बहुत महत्वपून कारेकरमों में हमें शामिल होने का मौका दिया और उसके बाद आप लोगों से बाच्चित करने का मौका दिया मुझे नहीं पता आप लोगों को पता है कि नहीं पता कि आपके मुख्यमंत्री ने आज एक बहुत शानदार कारेकरम शुरू किया है आपकी सब लोगों की आँखों का चेक अप कराया जाएगा तेलेंगाना में चार करोड़ लोग रहते हैं चार करोड़ लोग सब लोगों की बच्चों की बूडों की आदमी की औरत की इस धरम की अमीर की गरीब की सब लोगों की आँखों का चेक अप के सी आर साब मुफ्त में कराने जा रहे हैं उस कारेक्रम का आज शुबारंब हुआ जिसकी आँखों में डिफेक्ट मिलेगा उसको मुफ्त में दवाई दी जाएगी जिसे चश्मे की जरूरत होगी उसे मुफ्त में चश्मा दिया जाएगा और अगर किसी की आँखों में आपरेशन करने की जरूरत होगी तो उसका मुफ्त में आपरेशन किया जाएगा शांदार प्रोग्राम है की नहीं है आज हम लोग यहां से सीख के जा रहे हैं मैंने और हम सभी लोगों ने यह सारा कारेकरम देखा इनके डॉक्टर से मिले, इनके आफिसर से मिले जितने ही शानदार तरीके से उसका आयोजन किया जा रहा है, प्लैनिंग की गई है, बहुत शानदार है मैं जाके इस पूरे कारेकरम को दिल्ली में भी लागू करूंगा और अभी अभी भगवन साब मान साब ने ऐलान किया कि इस पूरे कारेकरम को पंजाब में भी लागू किया जाएगा फिर केसियार साब ने हमें यह बिल्डिंग दिखाई तेलंगाना में 33 जिले हैं 33 डिस्ट्रिक्ट उसमें से 17 डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने बताया कि डिस्ट्रिक्ट इंटिग्रेटेड ओफिशल कॉम्प्लेक्स बन चुका है मतलब ये इस बिल्डिंग में जिले के लेवल के सारे ओफिसेज हैं कलेक्टर भी यही हैं सिचाई विभाग भी यही हैं तैसीलदार भी है सारे विभाग इसी बिल्डिंग के अंदर हैं ताकि अगर कोई नागरिक आए तो उसे जगे जगे धक्के ना खाने पड़े सारे काम एक बर ही वो यहाँ पे आए और उसका काम हो जाए ये भी बहुत अच्छा कॉंसेप्ट है इसको भी हम लोग लागू करेंगे मैं समझता हूँ अगर हम अपने देश के अंदर आपस में एक दूसरे से सीखने का प्रयास करें लड़ने की बजाए हमें लड़ना नहीं है हमें सीखना एक दूसरे से अगर हम एक दूसरे से सीखने की कोशिश करें तो हमारा देश कहां से कहां पहुँच सकता है बहुत आगे बढ़ सकता है हमारा देश दिल्ली में हम लोगों ने महला क्लिनिक बनाए मुखला क्लिनिक में आपके मुख्य मंतरी KCR साब हमारे मुखला क्लिनिक देखने के लिए दिल्ली आए मुझे बहुत अच्छा लगा कि एक मुख्य मंतरी तेलंगाना के मुख्य मंतरी भला क्लिनिक दिखाने ले गए उन्होंने डॉक्टर से बात की नर्स से बात की सारा सिस्टम समझा और वापस आके उन्होंने उसको तेलन गाना में लागू किया वो क्या नाम है उसका बस्ती दवा खाना बस्ती दवा खाना नाम से उन्होंने तेलन गाने में लागू किया मुझे बहुत अच्छा लगा तमिल्नाडू के मुख्यमंतरी स्टेलिन साब दिल्ली आए उन्होंने हमारे स्कूल देखे हैं हमने दिल्ली में स्कूल बहुत शांदार कर दिये सरकारी स्कूल जहां पे गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों से निकाल निकाल के सरकारी स्कूलों में भरती करा रहे हैं हमारे दिल्ली सरकार के स्कूलों के दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% नतीजे आए हैं पिछले साल 99.7% तो स्टेलिन साब हमारे स्कूल देखने के लिए आए वापस जाके उन्होंने अपने स्कूल ठीक किये और उन्होंने मुझे अपने स्कूल का उधगाटन करने के लिए बुलाया दोस्तों मैं कई बार ये सोचता हूँ हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए 75 साल फिर भी हमारा देश गरीब क्यों रह गया फिर भी हमारा देश पिछडा क्यों रह गया हमारे बाद सिंगापूर आजाद हुआ जापान सेकंड वर्ल्ड वार में तहस नहस हो गया था पान हमसे आगे बढ़ गया, सिंगापूर हमसे आगे बढ़ गया, जर्मनी हमसे आगे बढ़ गया, हमारे में क्या कमी रह गई, हम पीछे क्यों रह गई, हम पीछे इसलिए रह गई, क्योंकि जैसे विमान साथ ने बताया, हमारे देश की राजनीती बहुत खराब है, हमारे नेटा खिलेश यादव जी जैसे नेटा एक साथ आ रहे हैं और अब हम सब मिलके इस देश के विकास की चरचा कर रहे है हम सब मिलके अब राजनीती की चरचा नहीं करते हैं आज पूरा दिन सुबह से शाम तक हमने बैठके चर्चा की किस देश के अंदर शिक्षा अच्छी कैसे होने चाहिए, देश के अंदर अस्पताल अच्छे कैसे होने चाहिए, देश के अंदर सिचाई अच्छी कैसे होने चाहिए, किसानों के लिए क्या कर सकते हैं, मजदूर से हम सुन रहे हैं केरला में स्कूल बहुत अच्छे हैं केरला में अस्पिताल बहुत अच्छे हैं उस ताइम से सुन रहे हैं अगर केरला में स्कूल हास्पिटल अच्छे हैं तो अभी तक बाकी देश में क्यों नहीं हुए अभी तक हो जाने चीए ते बाकी देश में भी क् की देश में, हम सारे आपस में लड़ते रहते हैं, हम सारे पार्टीयं आपस में लड़ते रहते हैं, मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है, अभी-भी कई सारे वक्ताओं ने कहा तमिलाडू का गवर्नर तमिलाडू की सरकार को तंग कर रहा है तेलेंगाना का गवर्नर राओ साब को तंग कर रहा है दिल्ली का गवर्नर मेर को तंग कर रहा है पंजाब का गवर्नर मान साब को तंग कर रहा है यह गवर्नर तंग नहीं कर रहे है मोधी सा कुम कि जा लेना देना। गवर्नेर के calling मिल गए आख राती हन और इस हैं और अजय आर्या़िए कर सारी मिल सुन्हान पौंदिसर्ण कि मुखनी यसिंधी हर आटाओ JON काम मत करने दो अड़ चनड़ो जिस देश का प्रधानमंत्री 24 गंटे बैठ के यह सोचता है कि मेरे को अब इसको तंग करना है मेरे को अब उसको तंग करना है वो देश तरक्की कैसे करेगा दोस्त आप मेंसे कौन-कौन बेरोजगार है ज़रा हाथ खड़े करें जो जो बेरोजगार है जो जो अनेंप्लॉइड है मुझे लगता है मेरी भाषा शायद समझ नहीं आ रहे हैं अनेंप्लॉइड तो बहुत लोग हैं आज देश क्या एक एक यूवा बेरोजगारी से तरस्त है ह हमारे प्रधान मंत्री को बेरोजगारी से कोई लेना देना नहीं है वो 24 गंटे बैठके ये सोचते हैं मैं किस मुख्य मंत्री को तंकर हूँ किसके ओपर मैं CBI छोड़ू किसके ओपर मैं Income Tax की रेडर रलवाओं किसके पीछे मैं ED छोड़ू आज पूरे देश के अंदर कितश्य मैंगाई हो गई है काम आधंगी आवादमी को अपना घर चलाना משकिल होता जा रहरा है अपने बच्चे पालने म्सकिल बोता जा रहे है लेकिन देश के प्रधान मंत्री को महंगाई कि वैरोजगारी की कोई चंता नहीं है वो ये सोचते हैं आज मैं किस के हम मेले खरीदूं इस पार्टी के हम मेले खरीदूं इस सरकार को गिराऊं। ऐसे तो देश तरक्की नहीं कर सकता दोस्तों। दो हजार चौदा में आप लोगों ने बड़ी पूरे देश के लोगों ने बड़ी उमीद के साथ इन लोगों को भारी बहुमत दिया था और एक एक बार नहीं दो दो बार आप लोगों ने इनको बहुमत दे के जिताया लेकिन अब देश बदलाओ मांग रहा हैं लोगों को पता चल गया कि ये लोग देश बदलने के लिए नहीं आए ये केवल और केवल देश बरबाद करने के लिए आए हैं दो हजार चौबिस का चुनाव आपके लिए एक मौका है अब दस साल हो गए और कितना इंतजार करेंगे दो हजार चौबिस के अंदर सारे देश को मिलक इनको उखाड भेंकना है और ऐसी सरकार लेके आनी है जो देश के बारे में सोचे बेरोज़गारी के बारे में सोचे महंगाई के बारे में सोचे आपके बच्चों की शिक्षा के बारे में सोचे आपके परिवार का इलाज कराने के बारे में सोचे देश की तरक्की करने के ल बहुत बहुत शुक्रिया